नमस्कार दोस्तों, competition Community के मेंस प्रोग्राम में आपका स्वागत है और भारत का भूगोल विषय लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। हमने भारत के भौतिक विभाजन की शुरुआत कर दी और सबसे पहले पड़ाव पर हमने उत्तर पर्वतीय क्षेत्र की शुरुआत की है। हमने अभी तक हिमालय के वर्गीकरण, विशेषता, उसके उत्पत्ति, विकास के साथ साथ ट्रांस हिमालय, उत्तर पूर्वी पहाड़ी और हिमालय के उत्तर से दक्षिण और पश्चिम से पूर्व वर्गीकरण को देख लिया है। साथ ही साथ किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं इस पर भी हमने विशेष तौर पर चर्चा की है। इस वीडियो पर हम हिमालय को समाप्त करेंगे। ये हिमालय का अंतिम पड़ाव है। तो हिमालय के मुख्य भाग को अभी तक आपने कवर कर लिया है। अब सब्स्टिट्यूट वाले टॉपिक को हम कवर करने चाहते हैं। इस टॉपिक पर आपको टू टू मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जो टॉपिक है दर्रे, भारत के प्रमुख दर्रे, और यहाँ पर हम लोग हिमालय के दर्रों के बारे में विशेष तौर पर चर्चा करेंगे। तो जब हम बात करते हैं दर्रे या पासेस, तो दर्रे या पासेस किसे कहते हैं? तो किसी भी पर्वतीय क्षेत्र या किसी भी पर्वतीय श्रेणी में प्राकृतिक तौर से अगर कोई मार्ग दिखे जो उस पर्वतीय क्षेत्र के आर पार होने के लिए सहायक हो, कोई भी एक ऐसा जगह दिखे जहां से आप उस पर्वत को पार कर सकें, उसे कहा जाता है दर्रा। लेकिन ये दर्रा, ये पास जो है प्राकृतिक तौर पर होना चाहिए। तो ये हो गया दर्रे का बहुत ही सामान्य तौर पर परिभाषा। तो कुछ प्रमुख दर्रों पर हम बात करने वाले हैं। अब हिमालय के दर्रों पर इसलिए मैंने बा-, कहा बात करेंगे क्योंकि हिमालय पूरे का पूरा पर्वतीय क्षेत्र है, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर हमें दर्रे विशेष तौर पर देखने को मिलेंगे और काफी महत्वपूर्ण दर्रे हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम काराकोरम दर्रे से। ठीक है, काराकोरम दर्रा नाम सुनकर ही आप ये अनुमान लगा चुके होंगे कि ये कहाँ पर होगा। तो ये ट्रांस हिमालय पर स्थित होगा और ट्रांस हिमालय के सबसे प्रथम भाग पर, सबसे प्रथम पर्वत श्रेणी काराकोरम पर यह दर्रा होगा। तो काराकोरम दर्रे को प्राकृतिक तौर से चीरता है ये काराकोरम दर्रा। काराकोरम दर्रे के बारे में अगर विशेष तौर पर आप बात करें तो इसकी ऊंचाई 5654 मीटर है और ये काराकोरम श्रेणी में तो आता ही है, नाम से आपको पता है। यह जो दर्रा होगा, यह दर्रा आप ये समझ सकते हैं कि भारत और चीन के मध्य एक मार्ग है। पौराणिक या फिर प्राचीन काल पे इसी दर्रे की सहायता से, इसी दर्रे को अपना मार्ग बनाकर हम चीन के साथ में प्राचीन काल पर व्यवसाय किया करते थे। वस्तुओं का आदान प्रदान इस दर्रे के माध्यम से किया जाता था। ठीक है, लेकिन अभी ये जो दर्रा है आप भारत के ढांचे पे इसे नहीं देखेंगे, पॉलिटिकल वे में आप इसे नहीं देखेंगे। ये दर्रा आप ये समझ सकते हैं कि पाकिस्तान और चीन को जोड़ता है ये दर्रा। पाकिस्तान का ये वाला जो हिस्सा हो गया एलओसी, लाइन ऑफ कंट्रोल, और चीन का ये वाला हिस्सा हो गया लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल या फिर वास्तविक रेखा, इन दोनों के मध्य जोड़ की तरह कार्य करता है ये काराकोरम दर्रा। तो काराकोरम दर्रे के बारे में जब आपसे कोई प्रश्न पूछे, तीस शब्दों में जब आपसे प्रश्न पूछे तो आप ये बताएंगे कि काराकोरम दर्रा कहाँ स्थित है। तो नाम से हमको पता है कि ये काराकोरम श्रेणी में स्थित है। फिर साथ ही साथ इसकी ऊंचाई क्या है और ऊंचाई के बाद आप ये बताएंगे कि इसकी विशेषता क्या है, इसका महत्व क्या है। तो आप ये बताएंगे कि प्राचीन काल में भी इसकी महत्वता थी और इस समय ये पाकिस्तान और चीन को जोड़ता है। क्लियर है। जब अभी हम चीन के सिल्क रूट के बारे में चर्चा करें, चीन का एक ऐसा योजना है कि चीन क्या करना चाहता है कि चीन अपने, अपने आप को एशिया और अफ्रीका कॉन्टिनेंट के साथ में जोड़ना चाहता है, जिससे उसका व्यापार बहुत ही अच्छे तरीके से प्रभावित हो सके। तो हम जब इस सिल्क रूट में अगर जुड़ते हैं, अभी हमने नहीं अपने हामी नहीं भरी है, हम उसके साथ नहीं जुड़े हुए हैं। जब भारत ये निर्णय लेता है कि हम इससे जुड़ेंगे तो हो सकता है कि इसी दर्रे के माध्यम से हम उस सिल्क रूट तक अपनी जोड़ बना सकें। क्लियर है। काराकोरम दर्रे के बाद अगला जो इंपॉर्टेंट दर्रा है वो आपको दिखेगा यहां पर जोजिला दर्रा। जोजिला दर्रा क्या है, तो ये झांस्कर श्रेणी में आपको ये दर्रा देखने को मिलेगा और ये कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ता है। जब हम देखते हैं यहाँ पर कश्मीर घाटी को लेह से ये जोड़ने वाला मार्ग है और इसी दर्रे को आप ये समझ सकते हैं कि रणनीतिक तौर पर भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह पाक अधिकृत कश्मीर और आपका मुख्य भारत के हिस्से वाले कश्मीर के बीच में एक जोड़ की तरह कार्य करता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है स्ट्रेटेजिक वे में। थ्रेट भी हमको यहाँ पर मिलता है, घुसपैठ की भी कहानी यहाँ पर हो सकती है और होती भी है। तो इसलिए रणनीतिक तौर पर स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये दर्रा बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, जोजिला दर्रा हमारे लिए। फिर उसके बाद बात करते हैं हम पीर पंजल की। पीर पंजल दर्रा आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो नाम से ही आप ये अनुमान लगा रहे होंगे कि यह हमें पीर पंजल पर्वत श्रेणी में देखने को मिलेगा। पीर पंजल किसका भाग है, तो पीर पंजल भाग है लघु हिमालय का, लेसर हिमालय का। और मैंने जब आपको लेसर हिमालय लघु हिमालय बताया था तो मैंने आपको ये स्पष्ट किया था कि लेसर हिमालय विच्छेदित है, विच्छेदित अर्थात डिसकंटिन्यूअस है, अर्थात ग्रेटर हिमालय की तरह ये एक समांतर जुड़ी हुई श्रेणी के तौर पर हमको देखने को नहीं मिलता, ये कटे फिटे रूप में हमको ये लेसर हिमालय देखने को मिलता है। और इसी पीर पंजल वाले भाग पर, पर्वत श्रेणी पर जो हमको दर्रा देखने को मिलता है उसे ही हम कहते हैं पीर पंजल दर्रा। ठीक है, पुलगांव से कोठी जाने का रास्ता है। पुलगांव बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आप इसे देखते होंगे, ये सारे इससे कश्मीर घाटी के अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ते हैं और फिर उसके बाद बात करते हैं बनिहाल दर्रे की। तो ये आपको जोजिला दर्रे से दक्षिण पर देखने को मिलेगा। इस जोजिला या इस बनिहाल जो आपका ये दर्रा है, इस दर्रे की खास बात यह है कि इसी दर्रे पर जवाहर टनल बनाया गया है, जवाहर सुरंग बनाया गया है, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण और महत्वाकांक्षी योजना थी सरकार की। और ये आपको जवाहर टनल इसी बनिहाल दर्रे पर देखने को मिलेगा।
पीर पंजल श्रेणी में ये भी आता है। पीर पंजल श्रेणी के दक्षिण वाले भाग पर आपको ये दर्रा देखने को मिलेगा और पीर पंजल के उत्तर या मध्य वाले भाग पर आपको पीर पंजल दर्रा देखने को मिलता है। ठीक है, जम्मू से श्रीनगर जाने वाला नेशनल हाईवे वन ए इसी दर्रे से होकर गुजरता है। तो जम्मू से श्रीनगर, श्रीनगर जो कि वहां का कैपिटल सिटी है, वहां तक जो जोड़ आपको देखने को मिलेगा वो बन्नीहल दर्रा से ही आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद अन्य महत्वपूर्ण दर्रे की बात करें वह है बुर्जिला दर्रा। तो यह श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है। अब श्रीनगर और गिलगित, तो गिलगित कहाँ पर है? तो गिलगित बल्तिस्तान जो क्षेत्र है वो आपको यहाँ पर पाक अधिकृत कश्मीर वाले जगह पर देखने को मिलेगा। तो उस पीओके या गिलगित बल्तिस्तान वाले क्षेत्र से जब हम श्रीनगर या फिर भारत वाले कश्मीर को जब जोड़ते हैं तो वो जो दर्रा है जिसके माध्यम से ये जुड़ाव हम स्थापित कर सकें वह है बुर्जिला दर्रा। आगे बढ़ते हैं और बारालाचा दर्रे की बात करते हैं। बारालाचा दर्रा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के बॉर्डर वाले क्षेत्र पर आपको ये देखने को मिलता है। जास्कर श्रेणी पर है, ये लेह को जोड़ता है हिमाचल प्रदेश से। शिपकिला दर्रा बहुत ही महत्वपूर्ण दर्रा है। देखिए ला, शिपकी ला, ऐसे शब्द आप जब सुनते हैं शिपकी ला, नाथुला, जेलेपला, तो ला का अर्थ ही है दर्रा। वहां की स्थानीय भाषा में दर्रे को ला कह दिया जाता है। ठीक है, तो शिपकिला दर्रे की महत्वता क्या है? सतलज नदी इसी दर्रे के माध्यम से भारत में प्रवेश करती है। सतलज नदी जब कैलाश मानसरोवर के पास उद्गमित होती है तो अब अपने पश्चिम के दिशा में प्रभावित होते हुए भारत में जब प्रवेश करती है तो इसी शिपकिला दर्रे के माध्यम से वो भारत के अंदर आ जाती है। शिमला को तिब्बत से यह जोड़ता है, तो आपको पता भी है कि तिब्बत भी एक, वहां पर हमें बौद्ध धर्म का विस्तार देखने को मिलता है बहुत ही बड़े मायने पर, और हमें शिमला में भी इसकी पहचान देखने को मिलती है, शिमला में भी इसका विस्तार देखने को मिलता है। तो एक प्रकार से जो बौद्ध गुरु हैं, बौद्ध धर्म है, उनके विस्तार के लिए भी ये शिपकिला दर्रा बहुत ही महत्वपूर्ण अपनी भूमिका अदा करता है। रोहतांग दर्रे पर आते हैं तो हिमाचल की पीर पंजल श्रेणी में स्थित है ये, और यह मनाली और लेह को जोड़ता है। ठीक है, मनाली और लेह को जोड़ता है, और इसका स्थान भी आप देखते जाइएगा कि आपको बारालाचा दर्रा भी आपको हिमाचल पर देखने को मिला, रोहतांग भी आपको हिमाचल पर देखने को मिला। इसके आगे बढ़ते हैं, उत्तराखंड के कुछ दर्रों के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लिपुलेख के बारे में। तो लिपुलेख दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ठीक है, और यह पिथौरागढ़ को तिब्बत के तालाकोट से जोड़ता है। तो यह आप समझ सकते हैं कि उत्तराखंड और तिब्बत के मध्य एक जोड़ का कार्य करता है। इस दर्रे की खास बात यह है कि कैलाश मानसरोवर के लिए जो शरणार्थी जाते हैं भारत से, वो इसी दर्रे की सहायता से कैलाश मानसरोवर की ओर जाते हैं लिपुलेख से। ये रहा आपका लिपुलेख, और इस लिपुलेख से क्या होगा, इस कैलाश मानसरोवर पर जाएंगे शरणार्थी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक इसका हिस्सा बनता है। देखिए, सिक्किम पर नाथुला जेलेपला के माध्यम से भी शरणार्थी यहाँ पर जाते थे, लेकिन सिक्किम पर स्थित नाथुला जेलेपला जो है वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है भारत और चीन के मध्य, क्योंकि ये पड़ता है भारत और तिब्बत के मध्य पड़ता है। तिब्बत को चीन जो है वो अलग राष्ट्र नहीं मानता, उसको अपने ही अंदर मानता है। तो इसलिए कई बार ये सेंसिटिव पासेस हो जाने के कारण जो शरणार्थियों की प्राथमिकता होती है पहली कैलाश मानसरोवर जाने की, वो यही दर्रे के माध्यम से होती है, इसी लिपुलेख के माध्यम से होती है। फिर बात करते हैं लिपुलेख के बाद हम माना दर्रा की बात करते हैं। तो माना दर्रा कहाँ पर है? तो यह उत्तराखंड के अंतिम गांव माना में स्थित है। क्लियर है। नीति दर्रा, तो नीति दर्रा की भी खास बात यह है कि उत्तराखंड में है और यह तिब्बत के साथ भारत की जोड़ को स्थापित करता है। बहुत ज़्यादा डिटेल में हम इसमें नहीं जाएंगे क्योंकि इससे प्रश्न जो पूछे जाने की संभावना होगी या तो मैप वाइज होगी, आपको सामने एक मैप दे दिया जाएगा और विभिन्न दर्रों को पूछा जाएगा कि इस मैप में इसे पॉइंट करें। लेकिन ये वाला पैटर्न सामान्य तौर पर हमने यूपीएससी में देखा था, तो क्या CGPSC में ये पैटर्न फॉलो नहीं हो सकता? क्या बिल्कुल हो सकता है। अब हमने तो ज्योग्राफी को मेंस में अभी हाल ही में जोड़ा है और एक ही बार ऐसा हुआ है कि मेंस में ज्योग्राफी से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। तो अभी जो प्रश्नों का पैटर्न हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं, उसका जो अनुमान लगाते हैं, उसका आधार ये है कि छत्तीसगढ़ राज्य में बहुत ज़्यादा मेंस में तो ज्योग्राफी क्वेश्चन अभी नहीं आए, लेकिन अन्य स्टेट के पीसीएस और यूपीएससी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन्हीं पैटर्न को हम फॉलो करते हुए ये अनुमान लगाते हैं कि जब ज्योग्राफी का क्वेश्चन आएगा तो इसी आधार पर, इसी तर्ज पर पूछा जा सकता है। तो यूपीएससी का बहुत ही पसंदीदा पैटर्न हुआ करता था कि एक आउटलाइन दे दिया जाता था मैप का, डायग्राम का, और एक लिस्ट दे दी जाती थी विभिन्न स्थानों की, और मैप में पूछा जाता था कि इस मैप में क्या करिए, इसे पॉइंट करिए। तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आप आउटलाइन खुद से भी बनाएंगे पेपर में, या फिर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि ये फलाना फलाना जगह को मैप में आउटलाइन करिए, उसे मार्क करिए, प्रेजेंट करिए। तो आप एक रफ डायग्राम अपनी तरफ से बनाएंगे और सबको क्या करेंगे, पॉइंट करते जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए इन दर्रों के स्थान को स्पष्ट तौर से समझाने के लिए इस इमेज का इस्तेमाल किया गया है और दो चार लाइन जो महत्वपूर्ण लाइन है वही सिर्फ यहाँ पर लिखी गई है और इतना ही आपको याद रखना है। बहुत ज़्यादा इसमें कहानी नहीं करनी है, कितना किलोमीटर है, कितना किलोमीटर चौड़ा है, कौन-कौन यहाँ से आया है, कौन-कौन यहाँ से गया है, इतने सारा ज़्यादा डिटेल आपको नहीं करनी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नाथुला दर्रे के पास पहुंचते हैं और नाथुला दर्रा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। नाथुला दर्रा कहाँ पर है? तो यह है सिक्किम में। तो यह दर्रा सिक्किम राज्य में है। इस दर्रे की खास बात आप ये कहें तो सिक्किम को चुंबी घाटी से ये जोड़ता है। चुंबी घाटी बहुत ही महत्वपूर्ण है भारत और चीन के मध्य। अब इस नाथुला दर्रे को जैसा कि मैंने आपको बताया कि कई बार इसे बंद कर दिया जाता है जब भी टेंशन क्रिएट होता है चीन और भारत के मध्य। अब इसे बंद करने का जो औचित्य है वो ये हो जाता है कि इस रूट से, इस पास से व्यापार बहुत बड़ी मात्रा में किया जाता है। इसकी आंकड़े भी आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि व्यापार का 80% व्यापार इसी दर्रे से किया जाता है। तो चीन सामान्य तौर पर इस दर्रे को बंद कर देता है और कोशिश करता है कि इकोनॉमिक वॉर भारत के प्रति ये खेल पाए इस माध्यम से दर्रे को बंद करके। हालांकि इसे बार-बार फिर से ओपन कर दिया जाता है और फिर से जब भी टेंशन क्रिएट होता है तो इसमें हम देखते हैं कि इस दर्रे को बंद कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं और बोमडिला दर्रे की बात करते हैं। बोमडिला दर्रा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, जो कि स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में ये स्थित है। ये अरुणाचल प्रदेश के तवांग को तिब्बत से जोड़ता है। अब तवांग क्या है? तो तवांग एक प्रसिद्ध बौद्ध मठ है। कई बार तिब्बत के जो बौद्ध गुरु होते हैं वो तवांग में चले आते हैं, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में भी हमें बौद्ध धर्म का विस्तार देखने को मिलता है। तो जब ये बौद्ध गुरु तवांग चले आते हैं किसी योजना के तहत, तब चीन को बहुत ज़्यादा समस्या होती है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर इसे उठाया जाता है। चीन का ये मानना होता है कि भारत जो है वो तिब्बतियों को भड़का रहा है और तिब्बती को एक अलग राष्ट्र नहीं मानता, तो चीन को ऐसा इनसिक्योरिटी फील होता है, ऐसी असुरक्षा महसूस होती है कि भारत इस बौद्ध धर्म और बौद्ध गुरुओं के माध्यम से तिब्बत को और उकसा कर चीन के लिए समस्या खड़ा कर सकता है। इसलिए ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है बोमडिला दर्रा, और ये तवांग स्थान भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। फिर हम बात करते हैं यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश पर स्थित यांगपार दर्रा की। तो यह ब्रह्मपुत्रा नदी भारत में इसी के पास से प्रवेश करती है, यांग यांग याप दर्रे से, ठीक है। तो जो ब्रह्मपुत्रा नदी जब तक भारत में प्रवेश नहीं करती तब तक हम उसे सैंगपो रिवर कहते हैं, और जब भारत में प्रवेश करती है तब वह दिहांग रिवर के नाम से होती है, और काफ़ी दूर बहने के बाद हम इसे ब्रह्मपुत्रा के नाम से जानते हैं। तो इसी बोमडिला दर्रे के पास से ब्रह्मपुत्रा नदी कुछ इस प्रकार से अपना मार्ग बनाकर भारत में प्रवेश करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, दीपू दर्रा समझते हैं। तो दीपू दर्रा क्या है? तो जब आपका अरुणाचल प्रदेश से जाना होगा म्यांमार, तो इस दीपू दर्रे का आप सहायता लेंगे। आप लोगों ने यह भी सुना होगा कि जब उरी में हमला हुआ था तब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था पाकिस्तान में। उसके पहले म्यांमार में भी एक सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी। बहुत ज़्यादा प्रमाणिक स्रोत से ये पता नहीं चलता, लेकिन फिर भी कई बार इसका न्यूज़पेपर या किसी आर्टिकल पर जिक्र देखने को मिलता है। तो जब ये म्यांमार में ये स्ट्रेटजी की गई थी, ये सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी, तो इसी दीपू दर्रे को ही इस्तेमाल किया गया था। ऐसे कई जगहों पर हमें देखने को मिलता है इसका उल्लेख। क्लियर है? तो लेकिन ये सारी चीज़ आप न्यूज़ अपने आंसर शीट में नहीं लिखेंगे, क्योंकि मैं जैसा मैंने कहा कि बहुत ज़्यादा प्रमाणिक स्रोतों में हमको इसका जिक्र, इस सर्जिकल स्ट्राइक और इस दीपू दर्रे का इस्तेमाल देखने को नहीं मिलता। लेकिन फिर भी एक समाज जानकारी के तौर पर मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। आगे बढ़ते हैं। दर्रे की कहानी समाप्त करने के बाद हम मुख्य रूप से ये समझते हैं कि हिमालय या फिर उत्तर पर्वतीय पर्वत की कहानी हमने समाप्त कर ली। तो अब इतनी जानकारी देखने के बाद, इतना सब चीज़ समझने के बाद, इतनी इसकी भूमिका निर्मित करने के बाद मन में ये सवाल आता है कि इस हिमालय का हमारे लिए या भारत के भूगोल में क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्वता है। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है लॉन्ग आंसर्स के तौर पे कि हिमालय की महत्वता बताओ या फिर importance of Himalaya, significance of Himalaya क्या है उसे उल्लेख करो। तो यहाँ पर मैंने कीवर्ड लिखा हुआ है और इस कीवर्ड को ही हम समझते समझते ये समझेंगे कि हिमालय की महत्वता क्या है। तो इंपॉर्टेंस की कहानी में सबसे प्रमुख महत्वता तो हिमालय की जलवायु पर होती है। देखिए, जलवायु से संबंधित मैं आपको हिमालय की इंपॉर्टेंस समझाऊंगा, लेकिन हो सकता है कि थोड़ा आपको समझने में कठिनाई हो क्योंकि हमने जलवायु वाला टॉपिक अभी कवर नहीं किया है। लेकिन हम यहाँ पर उसे डिस्कस कर लेते हैं और जब हम जलवायु भी डिस्कस करेंगे तब इन सारी चीज़ों को दोबारा से रिकॉल करेंगे, ताकि कोई चीज़ अगर यहाँ पर समस्या पद लगे, थोड़ी सी जटिल लगे, तो उस टाइम पर भी ये सारी चीज़ क्लियर हो जाए। तो चलिए सबसे पहले तो बात करते हैं हिमालय की इंपॉर्टेंस की भारत की जलवायु पर। सबसे पहला इंपॉर्टेंस तो हिमालय का यही हो जाता है कि हिमालय जो है मॉनसून लेकर आता है। मतलब कि पूरा का पूरा मॉनसून हिमालय के कारण ही नहीं चला आता, लेकिन हिमालय की बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इसमें होती है। मॉनसून कैसे आता है या फिर मॉनसून के बारे में एक सामान्य जानकारी देखें तो मॉनसून क्या है, एक ऋतुवत प्रत्यावर्तन वाली पवनें हैं या फिर सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड है। ऋतुवत या फिर आप मौसम के आधार पर पवनों की दिशा बदलती है। तो जब हम भारत को ऐसे देख रहे हैं, जब पवनें भारत की तरफ आती हैं तो भारतीय महासागर से ये अपने साथ क्या लेकर आती हैं, अपने साथ आर्द्र लेकर आती हैं, ठीक है। और जब अपने साथ ये आर्द्र लेकर आएगी, ये पानी के कण लेकर आएगी, तो भारत के भूभाग में आने के बाद यह क्या करेगी, यहां पर वर्षा कराएगी। क्लियर है, ये एक सामान्य जानकारी है। अब इस सामान्य जानकारी को अगर हम हिमालय के इंपॉर्टेंस के आधार पर देखें तो हमको ये समझ में आता है कि इन पवनों को आकर्षित करने के लिए जो महत्वपूर्ण कारक होने चाहिए भारत में, वो ये होने चाहिए कि भारत के भाग में, भारत में क्या बना होना चाहिए, निम्न वायु दाब या फिर लो प्रेशर, और भारतीय महासागर पर, इंडियन ओशन पर क्या होना चाहिए, हाई प्रेशर। हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर पवनें क्या होती हैं, अग्रसर होती हैं, और इन्हीं पवनों को हम क्या कहते हैं, मानसून। ज़्यादा डिटेल टेक्निकल की दक्षिण पश्चिम मानसून कहते हैं, ये तब समझ में आएगा जब हम जलवायु देखेंगे, लेकिन अभी के लिए सामान्य जानकारी ये कि लो प्रेशर भारत में बना होना चाहिए, भारत के उत्तरी भाग में बना होना चाहिए, तब ये मानसूनी पवनें क्या होंगी, भारत की ओर अग्रसित होंगी। अब हिमालय की इसमें क्या भूमिका है, तो हिमालय की भूमिका इसमें यह है कि हिमालय इस निम्न वायु दाब को निर्मित करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका देता है। क्लियर है। देखिए, जब हिमालय का आप स्ट्रक्चर देखें तो आप ये देखेंगे कि हिमालय के साथ ही एक और विशाल आकृति बनी है जिसे आप क्या कहते हैं, तिब्बत। ठीक है, तिब्बत की खास बात यह है कि तिब्बत सबसे बड़ा तो बहुत बड़े स्थान पर, बहुत ही बड़े स्तर पर यह विस्तृत है, बहुत बड़ी इसकी आप एरिया देखेंगे। साथ ही साथ अपने आसपास के क्षेत्रों से ये ऊंचा है, क्योंकि आपने इसे क्या कहा दिया है, पठार। अब ऊंचा हो जाने के कारण, अपने आसपास के क्षेत्र में ऊंचा हो जाने के कारण और एक बहुत बड़े जगह में विस्तृत होने के कारण इसमें जो जलवायु या फिर जो वायुमंडलीय परिसर परिसंचरण बनेगी, जो एटमॉस्फेरिक जो सर्कुलेशन बनेगा वो लगभग लगभग सेम होगा। और इस तापमान के यहाँ पर होने की वजह से या फिर इस तिब्बत के पठार के ऊपर हो जाने के कारण से अपने आसपास के क्षेत्र से लगभग ये तीन डिग्री सेल्सियस अधिक गर्म हो जाता है। अधिक गर्म हो जाने के कारण जहां पर गर्म होगा, जहां सूर्य ताप ज्यादा होगा, वहां पर पवनें ऊपर की ओर उठती हैं और जब पवनें ऊपर की ओर उठेंगी तब अपने भूभाग में वो फोर्स नहीं लगा रही है, भूभाग से वो ऊपर उठ रही है, उनका डायरेक्शन ऊपर की ओर है, तो जमीन पर बल नहीं लगेगा। तो अगर फोर्स नहीं लगा किसी एरिया पर तो वहां पर प्रेशर जो होगा वो क्या होगा, कम हो जाएगा, क्योंकि हमको पता है कि pressure equals to force upon area. तो जब फोर्स लगा नहीं किसी एरिया के ऊपर तो वहां पर प्रेशर क्या होने वाला है, कम होने वाला है। तो हम ये देखेंगे कि इस तिब्बत के निर्मित हो जाने के कारण यहाँ पर एक अच्छे लेवल का लो प्रेशर बनता है और ये अच्छे लेवल का लो प्रेशर क्या करता है, इतना तीव्र हो जाता है कि बहुत बड़ी मात्रा पर मानसूनी पवनें भारत के भूभाग की ओर आकर्षित होती हैं और भारत में वर्षा कराने के लिए अपने या फिर उत्तरदायी होती हैं। तो इस प्रकार से आप ये समझ रहे होंगे कि हिमालय की वजह से ही तिब्बत का पठार बनता है और तिब्बत के पठार की वजह से वहां पर तापमान अधिक हो जाता है और अधिक तापमान हो जाने की वजह से वहां पर निम्न वायु दाब होता है और निम्न वायु दाब हो जाने की वजह से हम देखते हैं कि मानसूनी पवनें ज़्यादा आती हैं। तो इस प्रकार से आप ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि हिमालय की मानसून की उत्पत्ति में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका बनती है। ठीक है, इसे अगर आप एरो डायग्राम के माध्यम से समझने का प्रयास करें तो कुछ इस प्रकार से ये दिखेगा। कैसे दिखेगा कि भाई ये हो गया हिमालय, आप इसे एरो डायग्राम से समझ रहे होंगे। ठीक है, हिमालय की वजह से क्या हुआ, तिब्बत का पठार। क्लियर है, तिब्बत के पठार के हो जाने की वजह से जो भी यहाँ पर भौगोलिक परिस्थिति बन रही है, भौगोलिक परिस्थिति बन रही है। अब ये भौगोलिक परिस्थिति कहने का क्या तात्पर्य है, वह यह है कि यहाँ पर उच्च तापमान निर्मित हो रहा है। ठीक है, उच्च तापमान निर्मित हो जाने की वजह से यहाँ पर क्या होगा, लो प्रेशर डेवलप होगा। और यह लो प्रेशर क्या करेगा, तो यह लो प्रेशर मानसूनी पवनों को आकर्षित करेगा और इस प्रकार से मानसून को भारत में लाने के लिए यह मानसून की उत्पत्ति में हिमालय की महत्वपूर्ण भूमिका बन जाती है। तो ये हो गया जलवायु में सबसे पहला वाला पार्ट। अब दूसरे इंपॉर्टेंस की बात करते हैं, पर्वतकृत वर्षा। तो मन में यह सवाल आता है कि पर्वतकृत वर्षा का तात्पर्य क्या है, तो इसका नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे कि पर्वतों की वजह से जब वर्षा हो तो उसे पर्वतकृत वर्षा कहते हैं। देखते हैं, मान लेते हैं कि ये कोई पर्वत है, ठीक है, और यहां पर पवनें आ रही हैं। अब ये कैसी पवनें हैं? तो ये ऐसी पवनें हैं कि इनके पास अच्छी मात्रा पर आर्द्र बना हुआ है। जब ये पवनें इस पर्वत से टकराती हैं तब क्या होती हैं, ऊपर की ओर उठती हैं, क्योंकि ये इन पर्वतों को चीर कर तो नहीं चला जाएगा। तो जब ये पवनें ऊपर की ओर उठती हैं तब इन पवनों की रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। अब ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी का कंसेप्ट जलवायु पर समझेंगे, लेकिन अभी के लिए कि जब ये पवनें आती हैं, पर्वत से टकराती हैं तो ऊपर की ओर उठती हैं। ऊपर की ओर उठ जाने की वजह से इनकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाती है और एक पॉइंट के बाद ये क्या करते हैं, सैचुरेशन पॉइंट पर आ जाते हैं, अर्थात इन आर्द्र को ग्रहण करने के लायक ये नहीं होते। और यहाँ पर हमें बादल बनता हुआ दिखता है और फिर यही बादल क्या करते हैं, वर्षा करवा लेते हैं। इसे ही कह दिया जाता है पर्वतकृत वर्षा। अब इस पर्वतकृत वर्षा को हमने हिमालय के साथ में कैसे जोड़ा, तो उस पर भी हम बात कर लेते हैं। हमने देखा कि एक बड़े भाग पर लगभग 2500 किलोमीटर पर विस्तृत है हिमालय। क्लियर है। अब मानसूनी पवनें भारत में क्या कर रही हैं, प्रवेश कर रही हैं। और हमने ये देखा कि मानसूनी पवनों की जब उत्तर की कहानी देखेंगे हम, तब हम ये पाएंगे कि यहां पर आपको राजस्थान पर क्या देखने को मिलेगा, अरावली देखने को मिलेगा। और इस अरावली के पैरेलल होके ये पवनें क्या हो जाएंगी, चले जाएंगी। और फिर उसके बाद आपको यहां पर हिमालय का दक्षिण वाला भाग दिखेगा और यहां पर टकराने के बाद ये क्या करेंगे, भारत वाले हिस्से पर ये मानसूनी पवनें या आर्द्र ग्रहण किए वाले पवनें वर्षा करवा देंगी और ये पर्वत की तो वर्षा हो जाएगा। ठीक है, तो पर्वत की तो वर्षा कराकर हमारे नदियों को, जैसे गंगा, जैसे सिंधु नदी, इन नदियों को ये जल मात्रा देता है। हिमालय नहीं होता तो ये पवनें सीधा निकल जाती और वर्षा हो सकता है कि चीन पर हो जाती, भारत में नहीं होती। लेकिन इस हिमालय की वजह से इन पवनों को हिमालय रोक देता है, एक प्राकृतिक अवरोध की तरह कार्य करता है और ये पवनें हिमालय पर रुक जाने के बाद वर्षा करा देती हैं और ये वर्षा का पानी हिमालय के वजह से भारत की संपदा में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। क्लियर है? तो ये हो गया पर्वत की वर्षा की कहानी। अब इसी आधार पर अगर आप देखें तो आपको उत्तर पर चीन पर गोबी मरुस्थल देखने को मिलेगा, गोबी डेजर्ट देखने को मिलेगा। ये वृष्टि छाया क्षेत्र हो जाता है पर्वतों का। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पर्वत की वर्षा होता है तो जिस तरफ से पवनें आती हैं वहां पर तो वर्षा हो जाएगा। अगर पवनें आई तो इस वाले क्षेत्र पर तो वर्षा हो जाएगी, लेकिन जब पवनें इस तरफ जाएंगी तब क्या होंगे, इन पवनों के पास में क्या आर्द्र है क्या, तो इन पवनों के पास अब आर्द्र नहीं है। किन पवनों के पास में, जो पर्वत के उस तरफ आ गए या पर्वत के वृष्टि छाया क्षेत्र की तरफ आ गए, रेन शेडो एरिया की तरफ आ गए। आर्द्र ना हो जाने के साथ साथ यहां पर लो प्रेशर नहीं बनेगा, यहां पर हाई प्रेशर बनेगा, क्योंकि पवनों की दिशा क्या है, जमीन की तरफ है। तो हमारे लिए ये बहुत ही अनिवार्य हो जाता है कि पवनों की दिशा ऊपर की ओर हो, तब वो जाकर क्या होगा, उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी और वर्षा होगी। लेकिन अगर पवनों की दिशा कुछ इस प्रकार से होगी तो पवनें ऊपर उठेंगी क्या? नहीं उठेंगी। आर्द्र भी कम है, पवनें ऊपर उड़ भी नहीं रही हैं, तो इस तरफ जो हमको स्थान देखने को मिलेगा वहां पर वर्षा की मात्रा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और इसे ही क्या कह दिया जाता है, रेन शेडो एरिया या फिर वृष्टि छाया क्षेत्र। और इस वृष्टि छाया क्षेत्र पर आपको मरुस्थल बनता हुआ देखने को मिलेगा, जहां पर वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होगी उस स्थान को मरुस्थल कहते हैं। और यहां पर हिमालय के उत्तर पर, चीन पर आपको गोबी डेजर्ट इसी हिमालय के वृष्टि छाया क्षेत्र के तौर पर देखने को मिलता है। तो भारत के तरफ या हिमालय के दक्षिण पर जो पर्वत की वर्षा होती है वो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है और वो हिमालय की उपस्थिति की वजह से ही संभव हो पाता है। अगर हिमालय नहीं होता तो ये भारत के तरफ या हिमालय के दक्षिण पर हमको इतनी महत्वपूर्ण वर्षा, जीवनदायी वर्षा हमको देखने को नहीं मिलती। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरी इंपॉर्टेंस समझते हैं। और ये तीसरी इंपॉर्टेंस क्या है, ठंडी साइबेरियन पवनों को हिमालय रोकता है। एक कथन है, कथन ये है कि हिमालय की अनुपस्थिति में, जरा ध्यान से सुनिएगा, कि हिमालय की अनुपस्थिति में भारतीय जलवायु मरुस्थलीय होती या फिर भारत क्या होता, डेजर्ट टाइप होता। तो एक कारण तो आपको समझ में आ गया कि हिमालय है इसलिए मानसूनी पवनों को रोकता है और भारत के तरफ वो वर्षा कराता है। अगर हिमालय नहीं होता तो ये पवनें चले जाती और क्या भारत के उत्तर भाग में वर्षा होती क्या? नहीं होती, तो वो मरुस्थल होता। लेकिन दूसरा कारण ये है कि ये ठंडी साइबेरियन पवनों को भी रोकता है। साइबेरिया कहाँ पर है? तो भारत के उत्तर पर है। ये यहाँ पर आप हिमालय ऐसा देख रहे होंगे, ठीक है, और यहां पर है साइबेरिया। क्लियर है? जब सूर्य दक्षिण की ओर गतिमान होता है, दक्षिणायन की ओर होता है, अर्थात ये कहानी कब की है, तो ये कहानी आप समझ सकते हैं कि जून के बाद की कहानी है, सितंबर की कहानी है, ठंडी के टाइम है। तो जब सूर्य दक्षिण की ओर गतिमान होता है तो यहां से पवनें क्या करती हैं, भारत की ओर प्रभावित होती हैं। क्योंकि जब सूर्य दक्षिण की ओर गतिमान हो चुका है तो सूर्य ताप कहां पर होगा, भारत के दक्षिण पर। तो लो प्रेशर कहां पर बनेगा, भारत के दक्षिण पर। और हाई प्रेशर कहां पर बनेगा, जहां पर सूर्य ताप नहीं है, यहां जहां पर ठंडा है। तो ये ठंडी पवनें क्या करती हैं, भारत की ओर चली जाती हैं। लेकिन इन पवनों को हिमालय क्या करता है, एक प्राकृतिक अवरोध की तरह खड़ा होकर इन पवनों को रोक देता है। और इतनी ठंडी पवनें जो होती हैं वो भारत के भूभाग में प्रवेश नहीं करती। और जब इतनी ठंडी पवनें भारत में भूभाग में प्रवेश नहीं करती तो हमारे यहाँ पर वर्षा के अनुकूल परिस्थिति बनी रहती है। अगर ये ठंडी पवनें भारत में चली आती, हिमालय इन्हें नहीं रोकता, तो भारतीय उत्तर वाले भाग में, भारत के उत्तर वाले भाग में ये पवनें क्या करती, हाई प्रेशर बना देती और पवनों की दिशा जो होती वो जमीन की तरफ होती और हमें यहाँ पर लो प्रेशर बनता हुआ नहीं दिखता, वहाँ पर वर्षा नहीं होती। तो दो कारण हैं हिमालय की अनुपस्थिति पर भारतीय जलवायु या फिर उत्तर भारत की जलवायु मरुस्थलीय होती, ये समझाने के लिए ये दो कारण आपको बता दिया। एक तो जब मानसूनी पवनें जाती हैं तो यही हिमालय रोककर भारत की तरफ वर्षा कराता है। दूसरा, जब पवनें भारत की तरफ आती हैं, ठंडी पवनें आती हैं, तो इन्हें भी हिमालय रोककर बरसात की या वर्षा के अनुकूल परिस्थिति भारत के उत्तर भाग में बनाए रखता है। तो इन दो आधारों पर आप कह सकते हैं कि हिमालय है इसलिए हमारी जो जलवायु है वह कैसी है, मानसूनी जलवायु है, वर्षा यहाँ पर पर्याप्त मात्रा पर होती है। इसकी अनुपस्थिति में भारत का उत्तर भाग मरुस्थलीय होता। क्लियर है? दक्षिण भाग नहीं होता क्योंकि दक्षिण भाग जो है वह सागर के समीप है, ओशियन के समीप है, तो सागरी प्रभाव की वजह से हमें वहाँ पर वर्षा देखने को तो मिल ही जाती। लेकिन हिमालय वाले भाग पर हम जब पहुँचते हैं तो सागरीय दूरी यहाँ पर अधिक हो जाती है और सागरी प्रभाव देखने को नहीं मिलता। तो मुख्य रूप से जो वर्षा होनी है वह किससे होनी है, तो वह पवनों की दिशाओं से होने वाली है। और इसी प्रकार से हिमालय क्या करता है, अपने दो रोल की वजह से, एक मानसूनी पवनों को रोककर और दूसरा साइबेरियन ठंडी पवनों को रोककर भारत की जो जलवायु है उसको मरुस्थलीय होने से बचा लेता है, रोक लेता है। ये हो गए दो इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो जब आप जलवायु बताएंगे, जलवायु में इंपॉर्टेंस बताएंगे, ये तीन पॉइंट आप बताएंगे, मैं गारंटी करता हूं कि पेपर चेक करने वाले बहुत मजा आने वाला है। और जब वो मजा उसको आ जाएगा तो नंबर आपको बहुत बेहतरीन मिलने वाला है। मैप और डायग्राम का प्रेजेंटेशन आप बिल्कुल करेंगे। देखिए थोड़ी सी मेहनत तो लगेगी, मार्क्स लाने हैं, अपने सपनों को हकीकत में तब्दील करना है तो थोड़ा सा तो इनपुट आपको देना पड़ेगा, आपको मेहनत करना पड़ेगा। आपके सपने हैं, हकीकत में तब्दील करने वाले भी आप हैं। हमारी रोल क्या है कि हम एक मार्ग बनाते जाएंगे, एक सरल मार्ग बनाते जाएंगे जिसमें चलना तो आपको होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए हम दूसरे इंपॉर्टेंस की बात करते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंस ये है कि हिमालय है तो हिमालय में हमको सदा नीरा नदियां देखने को मिलती है, जैसे कि पूरी की पूरी हमें सिंधु नदी अपवाह तंत्र, दूसरा आपको गंगा नदी अपवाह तंत्र। ठीक है, इन नदियों की खास बात क्या है, जैसा मैंने आपको बताया कि बारहमासी होती हैं। जब बरसात का टाइम होता है तब वर्षा से यहाँ पर जल मात्रा पहुँच जाती है, और जब वर्षा का टाइम नहीं होगा तब हिमनदों के या हिमानियों के पिघलने से यहाँ पर जल पहुँच जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर बारहमासी नदियाँ हमको देखने को मिलती हैं। अब जब हमारे पास कोई एक ऐसी नदी आ जाए जिसमें वर्ष भर पानी होगा तो वह हमें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा हर माध्यम में, कृषि में हमें हेल्प करेगा, मैदान बनाने में हमको हेल्प करेगा, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करेगा, औद्योगिक विकास में हेल्प करेगा। तो ये बहुत सारे इंपॉर्टेंस इसकी बन जाती है अगर कोई नदी हमेशा पानी अपने साथ रखा हुआ रहता है तो। तो इस प्रकार से ये बारह मासी नदियां, सदानीरा नदियां बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो कि संभव है हिमालय की उपस्थिति की वजह से। अगले इंपॉर्टेंस पर हम चलते हैं। अगला इंपॉर्टेंस ये कहता है कि जल विद्युत की संभावना बहुत अधिक होती है। ऐसा क्यों? तो इसके लिए दो चीज चाहिए। जल विद्युत होने के लिए क्या चाहिए? पोटेंशियल एनर्जी, जो कि चाहिए, जो कि आती है कहां से? तो यह आती है ग्रेविटी से। क्लियर है? दूसरी उसमें क्या चाहिए? तो उसके पास पावर होना चाहिए, ताकत होना चाहिए। तो उसके पास क्या होनी चाहिए? क्वांटिटी। उसके मतलब किसके? तो उसके मतलब जल विद्युत बोल रहे हैं, मतलब क्या? जल, और जल मतलब क्या? नदी। ठीक है। अब ये दोनों चीज कैसी होगी? तो जल के पास में, इस नदी के पास में ग्रेविटी ज्यादा क्यों होगी? क्योंकि हिमालय का जो दक्षिण भाग है, हमने विशेषता पर देखा था, वह तीव्र ढाल वाला है। ठीक है, तीव्र ढाल हो जाने की वजह से नदी काफी तेजी से क्या करेंगी, वह भारत के भूभाग की ओर बहेंगी। इनके बहाव की वजह से हमें वहां पर वो पोटेंशियल एनर्जी मिलता है। क्वांटिटी इन नदियों की ज्यादा क्यों होगी? तो अभी मैंने आपको बताया बारह मासी हैं, हमेशा इनके पास में पानी रहेगा। इन दो आधारों की वजह से ये जो नदियां हैं जल विद्युत के लिए बहुत ही उपयुक्त हो जाती हैं, बहुत ही अनुकूल परिस्थिति बनाकर दे देती हैं कि इसके पास में तीव्र ढाल, हिमालय की तीव्र ढाल की वजह से इसमें एनर्जी होता है, बल होता है, ग्रेविटी की एनर्जी आ जाती है, पोटेंशियल एनर्जी आ जाती है और क्वांटिटी इसके पास ज़्यादा होता है। क्लियर है? चलिए अगले इंपॉर्टेंस की बात करते हैं। अगला इंपॉर्टेंस है मैदान का निर्माण। उत्तर भारत का विशाल मैदान हिमालय का वरदान है। ऐसा क्यों? देखिए, हमने अभी समझा कि तीव्र ढाल है पहला, ठीक। दूसरा, हमने हिमालय के बारे में यह जानकारी इकट्ठा की है कि हिमालय का पर्वत क्या है, नवीनतम है। नवीनतम है अर्थात इसके जो चट्टान होंगे वो कठोर होंगे कि कोमल होंगे? कोमल होंगे। तो अब आप ये समझिए कि तीव्र ढाल होने के साथ साथ वहां के हिमालय के जो चट्टान है वो कोमल है और साथ ही साथ जो जल की मात्रा है वो काफी ज्यादा है नदियों के पास। तो इन दोनों प्रभाव की वजह से ये जो नदियां हैं अपने साथ बहुत बड़ी मात्रा पर अवसाद लेकर आएंगे, क्योंकि तीव्र ढाल की ताकत है और कोमल चट्टान है, अर्थात उन चट्टानों को आसानी से तोड़कर अवसाद के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। और जब ये अवसाद नदियां अपने साथ ग्रहण कर लेती हैं और जब ढाल मंद होती है तो ये अवसादों को छोड़ देती है और इन्हीं अवसादों के रूप में, इन्हीं अवसादों की सहायता से हमें एक समतल फैली हुई भूमि दिखती है, जिसे हम क्या कहते हैं, मैदान। क्लियर है? तो अगर हिमालय नहीं होता तो ये सारे समीकरण नहीं बनते जो कि मैदान बनाने के लिए उत्तरदायी होते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं।
खनिज के माध्यम से भी हमें ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिखता है। तो देखिए, हमने ये देखा कि यहाँ पर टेथिस सागर हुआ करता था, हिमालय जहाँ पर है वहाँ पर हमने देखा कि टेथिस सागर के जो तल हैं वहाँ पर हमें अवसाद बहुत ही दीर्घ अवधि तक एकत्रित होते हुए देखने को मिलते हैं। काफ़ी चौड़ी वहाँ पर हमें उसके लेयर देखने को मिलते हैं। तो ये जो अवसाद थे वो कहाँ से आ रहे थे? तो ये प्रायद्वीपीय भारत से आ रहे थे और प्रायद्वीपीय भारत से आ रहे थे अर्थात प्राचीन काल पर बने हुए भूखंड से ये अवसाद चले आ रहे थे। प्राचीन काल अर्थात आर्कियन शैल समूह की वहां पर हमें प्रभाव देखने को मिलेगी और आर्कियन शैल समूह के साथ साथ हमें धारवाड़ का भी देखने को मिलेगा। तो खनिज की मात्रा वहां पर हमको ज्यादा देखने को मिलती है, खासकर जो हैवी एलिमेंट है। क्लियर है? साथ ही साथ जल वाले भाग हो जाने की वजह से हमें वहां जीवाश्म भी देखने को मिलते हैं, हमें वहां पर एंथ्रासाइट कोल की भी प्रचुरता देखने को मिलती है हिमालय पर। लेकिन इन कोयले की, इस एंथ्रासाइट कोयले की खनन को बहुत ही बड़े आयाम पर नहीं किया जा रहा है, क्योंकि पर्वतीय क्षेत्र हो जाने की वजह से वहां पर खनन कार्य थोड़ा सा जटिल हो जाता है। ठीक है, तो खनिज संसाधन के माध्यम से भी, उसके आधार पर भी, उसके स्वरूप में भी हिमालय हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सुरक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण, क्या हम बात करें वर्तमान की, वर्तमान में तो हम ये जानते हैं कि हिमालय है तो बहुत ज़्यादा हम क्या करते हैं, इसकी सहायता से हम घुसपैठियों को रोक पाते हैं। लेकिन अगर हम इतिहास देखें, अगर हम मंगोल इन्वेशन देखें, तो आप ये देखेंगे कि मंगोल इन्वेशन से भारत इसलिए बच पाया था क्योंकि मंगोल जब चीन तरफ से आ रहे थे, मंगोलिया तरफ से आ रहे थे, तब ये हिमालय उनको भारत में प्रवेश करने को नहीं दिया था। और वो मंगोल क्या किए थे, अफगानिस्तान तरफ आगे बढ़ गए थे, ईरान तरफ आगे बढ़ गए थे। और अगर आप इन्वेजन देखें तो भारत में जितने भी आक्रमण हुए हैं, जितने भी इन्वेशन हुए हैं, ये भारत के उत्तर पश्चिम वाले भाग से हुए हैं। आप समझ सकते हैं कि पंजाब वाले एरिया से ये भारत में प्रवेश किए हैं। उत्तर से क्यों नहीं आए? क्योंकि हिमालय हुआ करता था। तो आज जो इतिहास हम देखते हैं, आज जो वर्तमान की कहानी हम देखते हैं, इतिहास क्या है, हमारे आज की कहानी, हम आज कैसे हैं, हमारी सभ्यता आज कैसी है, हमारा जीवन शैली आज कैसा है, उन सब के पीछे की कहानी को ही हम कहते हैं इतिहास। तो अगर हिमालय नहीं होता तो आज हमारा बदल चुका होता, क्योंकि हमारा इतिहास बदल चुका होता। तो इसलिए सुरक्षा की दृष्टिकोण से भी हिमालय ने सदा प्राचीन काल से वर्तमान काल तक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। इसलिए हिमालय के लिए इतना इमोशन आता है। आप मेरी बातों में समझ पा रहे होंगे कि हिमालय के लिए एक अलग प्रकार की आस्था भक्ति दिख रही होगी। तो ये सारी चीज़ कारण बनते हैं उस आस्तिक आस्था भक्ति को जगाने के लिए। अब धार्मिक महत्वता है क्या इसकी? तो वैष्णो देवी जब जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? हिमालय पर जाएंगे। कैलाश मानसरोवर जाएंगे तो कहाँ से जाएंगे? हिमालय से जाएंगे।
तो अगर हिंदू सभ्यता के आधार पर हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, बौद्ध धर्म, इन सभी धर्मों का अगर आप विस्तार देखें तो आपको हिमालय पर देखने को मिल जाएगा, जहां पर आप बौद्ध धर्म को शिमला, मनाली, हिमाचल प्रदेश पर विस्तारित होते हुए देखेंगे। आप हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म को एक साथ जो है वो मिलकर आगे बढ़ते हुए देख रहे होंगे कहाँ पर, तो वह आपको हिमालय या फिर आप जम्मू कश्मीर कह सकते हैं राजनीतिक तौर पर, लेकिन प्राकृतिक तौर पर तो आप उसे हिमालय ही कहेंगे। देखिए, प्राकृतिक तौर पर जो चीज़ें बनाई जाती है वो भगवान के द्वारा बनाई जाती है और राजनीतिक तौर पर तो हम बनाते हैं। ठीक है, आप लोगों ने एक गाना भी सुना होगा, क्या, नदियाँ पंछी पवन के झोंके, कोई पर, कोई सरहद ना इन्हें रोके। तो कोई सरहद इन्हें क्यों रोकेगा? क्योंकि ये सारी चीज़ सरहद तो किसको रोकता है? सरहद रोके इंसान को। तो प्राकृतिक जो चीज़ें बनाई जाती है, प्राकृतिक पक्षियों को, नदियों को कोई सरहद इन्हें नहीं रोकती। सरहद रोकती है इंसान के लिए, इंसान के द्वारा ही ये बनाया गया होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हो सकता है एक सोशल मैसेज आपको इससे मिला हो तो काफ़ी लाभदायक होगा आप लोग के लिए भी और मेरे लिए भी। तो इस प्रकार से ये हिमालय के इंपॉर्टेंस को आप करके लिख के आप हिमालय के इंपॉर्टेंस को बहुत बेहतर तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, किस प्रकार के और प्रश्न पूछे जा सकते हैं, हालांकि मैंने सभी प्रश्न तो चर्चा में शामिल कर ही लिए हैं, लेकिन फिर भी एक उसका ओवरव्यू देख लेते हैं। हिमालय का पश्चिम भाग पूर्वी भाग से अधिक विस्तृत क्यों है? क्यों है? कई बार बताया मैंने कि जब ट्रांस हिमालय या सॉरी यूरेशियन प्लेट से भारतीय प्लेट टकराता है, ठीक है, 10 मिलियन वर्ष पूर्व, तब हम क्या देखेंगे, या फिर आप कह सकते हैं पेलियोसिन इओसिन टाइम पीरियड पर, तब क्या होगा, पश्चिम वाला भाग पहले टकराएगा। पहला कारण क्या है, टकराव, पश्चिम वाला भाग पहले टकराएगा। दूसरा कारण क्या है, टकराने के बाद काफी अंदर तक प्रवेश करेंगे यूरेशियन प्लेट पर। क्यों? क्योंकि भारत के पश्चिम भाग पर हमें अरावली और सतपुड़ा विंध्यन जैसे अधिक ताकत, अधिक बल लिए हुए बड़े-बड़े स्थल आकृतियां दिख रहे थे, इस कारण से पश्चिम भाग अधिक क्या है, तीव्र है, सॉरी विस्तृत है। दूसरा क्वेश्चन है कि हिमालय का, ये सब थर्टी वर्ड में आएंगे, ज्यादा आपको इसमें हिसाब किताब नहीं करना है। हिमालय का दक्षिण भाग अधिक तीव्र ढाल वाला क्यों है? तो इसके पीछे कारण क्या, तो मैंने बताया, फिर से वही बता दूं कि यूरेशियन प्लेट से जब भारतीय प्लेट टकराता है तो भारतीय प्लेट सक्रिय प्लेट होता है। मैंने बताया कि जब दो प्लेटों का टकराव होगा तब दोनों प्लेटें सक्रिय हो सकती हैं, या फिर दोनों एक दूसरे की दिशा पर आकर टकराए हों, या फिर कोई एक प्लेट ही सक्रिय होगा। तो यहाँ पर भारतीय प्लेट अधिक क्या था, सक्रिय था। भारतीय प्लेट आकर यूरेशियन प्लेट से टकराता है। यूरेशियन प्लेट को बढ़िया बैठा हुआ था, खाना पीना खा के उसको पता भी नहीं था कोई आकर टकराने वाला है, ठीक है। तो जब भारतीय प्लेट आकर टकराता है तो मैंने ये हाथों की मुद्रा से आपको समझाने का प्रयास किया था। ये हो गया हमारा यूरेशियन प्लेट, ये हो गया भारतीय प्लेट। भारतीय प्लेट आकर सक्रिय है, क्योंकि सक्रिय है आकर टकराता है, और भारत के दक्षिण वाले भाग से, इस भाग से इसमें अधिक बल लगता है। तो जब इधर से बल लगेगा तो कुछ इस प्रकार का मोड़ होगा। यूरेशियन प्लेट थोड़ा सा तो मुड़ेगा, लेकिन ज्यादा मोड़ आपको देखने को मिलेगा दक्षिण वाले भाग पर, या फिर हिमालय के उस भाग पर जो भारत की तरफ है। तो इसलिए हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि जो अधिक ढाल देखने को मिलता है हमको हिमालय के दक्षिण पर। इसीलिए कभी हिमालय पर चढ़ना हो तो लोग नेपाल पर जाते हैं, नेपाल से हिमालय पर चढ़ते हैं, क्योंकि उत्तरी ढाल तरफ से चढ़ते हैं, क्योंकि वो जो ढाल होगा वो क्या होगा, मंद ढाल है, जेंटल स्लोप है। तो हिमालय की चढ़ाव पर थोड़ी सी कम समस्या आती है तुलनात्मक रूप से अगर आप दक्षिण से चढ़ेंगे तो। ठीक है, तो ये भी आप थर्टी वर्ड में इसे समाहित कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि मध्य हिमालय के विच्छेदित होने का कारण, तो ये मैंने आपको समझा दिया है पिछले वीडियो पर, अंतर्जात बलों की वजह से, अनियमित अंतर्जात बल या फिर इर्रेगुलर एंडोजेनिक फोर्सेस की वजह से एक तरफ से फोर्स लग रहा था अरावली विंध्यन का, दूसरे तरफ से रिएक्शन फोर्स लग रहा था ग्रेटर हिमालय और ट्रांस हिमालय का, इसलिए लेसर हिमालय क्या हो गया, टूट गया अलग अलग हिस्सों पर, पीर पंजल अलग, धौलाधार अलग निकल गया, और इसीलिए हमें यहाँ पर घाटियां भी देखने को मिलती है। तो ये कारण आप बता देंगे मध्य हिमालय के विच्छेदित होने का। हिमालय के उत्तर से दक्षिण का विभाजन का वर्णन करें तो वर्गीकरण आपको करना है बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक का, जो कि मैंने आपको बताया। हिमालय की विभिन्न विशेषताओं पर चर्चा करें तो हिमालय की जब हम क्लास शुरू किए थे, वीडियो शुरू किए थे, तो सबसे पहले इसी पर चर्चा किए थे, इसी क्वेश्चन पर किए थे। और हिमालय की अनुपस्थिति पर उत्तर भारत की जलवायु मरुस्थलीय होती है, तो ये अभी थोड़ी देर पहले मैंने बहुत ही भाव विभोर होकर आपको ये सारी चीज़ें बताई हैं। तो इस प्रकार से बहुत ही महत्वपूर्ण भौतिक भाग हिमालय हम समाप्त करते हैं और ये खुशी की बात है। अगले भाग पर अर्थात उत्तर भारत के विशाल मैदान के साथ अगले वीडियो में फिर से आपसे रूबरू होऊंगा। मैं आकाश सिंह विदा लेता हूं, धन्यवाद।